हेलो गाईज, वेलकम बेक टो अबर चैनल, Zero to Infinity दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा, अगर आपको भी योट्योब में प्रॉब्लम आ रही है, कि लिखा रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, आज की वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो पसंदा है, वीडियो को लाइक चुरूर करें, हमारे चैनल, Zero to Infinity को सब्सक्राइब करें, ऐस इन्फोर्मेंटिव वीडियो को, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, सबसे बहले हमें क्या करना है, हमें अपने डिवाइस की सैटिंग है, उसको उपन कर लेना है, तो सैटिंग उपन करने के बाद, हमें निच्छ स्क्रॉल डाउन करना है, सैटिंग में, तो सैटिंग में जैसे मैं निच्छ स्क्रॉल डाउन करूँगा, यहां पर एक ओप्शन देखेगा, तो इस पे click करने आपको इस पे click करने के बाद यहाँ पर 4-5 आपको feature देखेंगे तो यहाँ से आपको simply select कर लेना है Manage Apps पे तो जैसे Manage Apps पे मैं click करूँगा तो Manage Apps पे click करने के बाद हमें क्या करना है? हमें यहाँ पे search कर लेना है Kind Master को यहां फिर यह भी आप है हमारा जिसमें प्रोब्लम आ रही है उसको अपने यहां से आपको सर्च कर लेना है तो फिलाल मैं अपने आप को ओपन कर लेता हूं जिस आप में प्रोब्लम आ रही है ओपन करने के बाद उसकी स्टोरेज पे जाना है तो स्टोरेज पे जाने के बा तो आप परमिशन पर आने के बाद हमें यहां पर सारी परमिशन जो भी है डिफरेंट टाइप्स की सारी परमिशन इनेबल कर देनी है और ध्यान रखना है कि कोई भी परमिशन डिनाए नहीं करनी है तो सारी परमिशन इनेबल करने के बाद हमें जाना है अधर परमिशन पर तो other permission पर भी हमें क्या करना है, one by one सारी permission enable कर देनी है, सारी permission enable करने के बाद, हमें नीचे scroll down करना है, और एक option देखेगा नीचे, आपको जैसे scroll down करोगे, तो यह option होगा, restrict data usage का, तो हमें क्या करना है, इस पर हमें click करना है, और इसमें wifi और mobile data आपको देखेगा, तो wifi और mobile data इन दोनों को आपको क्या करना है, enable करना है, अगर by chance off होगा, तो इनको own कर लेना है, और ध्यान रखने हैं, इनको अभी off नहीं करना है, तो यह सब करने के बाद, हमें नीचे scroll down करना है, और यहाँ पर एक option होगा, create default का, इस पर क्लिक करना है, इस पर क्लिक करने के बाद, एक बार अपने app को force stop कर दीजेगा, force stop करने के बाद, एक बार अपने device को restart कीजेगा, restart करने के बाद, 5 मिनिट बेट कीजेगा, और 5 मिनिट बाद आपकी जो भी problem है, वो solve जाएगी, I hope आपके लिए ये विडियो informative साबित हुई होगी,